हेलो एवरीवन, कैसे हैं भैया सारे लोग। मेरा नाम है Alok Bajpai और आप लोग जुड़ चुके हैं इस समय इंडिया के number one study channel wifistudy पर। और आप लोग इस समय जुड़े हुए हैं wifistudy 2.0 official YouTube channel पर। तो सारे विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो भाई, एक बार कमेंट सेक्शन में जल्दी से बताइए भाई सारे लोग तेजी से। और तैयारी कैसी चल रही है? बेहतरीन तैयारी चल रही है आप लोगों की। कोई दिक्कत, कोई समस्या, कोई परेशानी तैयारी को लेकर के, कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं, कोई भी डाउट, कहीं पर कोई प्रश्न GK GS में पढ़ा है, आप एकदम निसंकोच यहाँ पर कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। जितने भी लोग जुड़े हुए हैं एक बार तेजी से भाई सारे के सारे विद्यार्थी कोई भी प्रश्न पूछ सकते हैं। बिल्कुल, विक्रम वर्मा, अंकित शर्मा, सारे के सारे विद्यार्थी शेयर जरूर करेंगे session को। सचिन बाबू कैसे हैं, विक्रम वर्मा कैसे हैं? और मुझे अनअकैडमी लर्नर ऐप पर फॉलो नहीं किया तो सारे लोग फॉलो कर लेंगे। Alok Kumar Bajpai के नाम से फॉलो करना है तो मेरी हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। और किसी भी कोर्स का Subscription लेना चाहते हैं तो कोड लगाना है कैपिटल लेटर में ABSIR10। इसके माध्यम से हर एक विद्यार्थी को डिस्काउंट जरूर मिलने वाला है, तो आपको ABSIR10 code लगाना है। और इस क्यूआर कोड को जब आप स्कैन करते हो तो सीधे स्कैन करने पर आप लोग फ्री टेस्ट पास प्राप्त करेंगे एसएससी और रेलवे एग्जाम का टेस्ट एथन के माध्यम से। दूसरी बात, एक जबरदस्त अनाउंसमेंट है, 17 जुलाई को एक शानदार जानदार आपका स्कॉलरशिप टेस्ट होने वाला है। इस स्कॉलरशिप टेस्ट में आप सभी लोग पार्टिसिपेट कीजिए और फ्री में इनरोलमेंट करोगे आप लोग तो इस कोड को लगाना है। अगर फ्री में इनरोलमेंट करना है ABSIR10, laptop, mobile phone और अन्य सारे प्राइज आप लोग जीत सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो प्यारे विद्यार्थियों, बहुत सारे बैचेज आपके फोर्टीन ऑफ जुलाई से भी शुरू हो रहे हैं, तो इस 14 जुलाई को भी आप लोग इस बैच में इनरोलमेंट कर सकते हैं जितने लोग जुड़े हुए हैं। और सभी लोग अगर इनरोलमेंट करेंगे तो एक ही कोड लगाना है, वो लगाना है कैपिटल लेटर में ABSIR10 code. ठीक है भाई, सारे के सारे बैचेस शुरू हो रहे हैं भाई रेलवे का भी। और अगर आपने अभी तक अपने प्रश्न का उत्तर नहीं प्राप्त किया है, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, तो आज का डाउट बाय अनअकैडमी पर इमेज फॉर्म में क्वेश्चन सेंड कीजिए। अनअकैडमी लर्नर ऐप पर जब भी आप क्लास करते हो तो सीधे Educator महोदय से बातचीत करने के लिए रेज हैंड का प्रयोग किया करो सभी के सभी विद्यार्थी। आइकॉनिक के मतलब हर एक चीज में प्रायोरिटी, तो आइकॉनिक Subscription लेना है या प्लस कोर्स लेना है, जो भी Subscription लेना है, बस कोड आपको हर एक प्रकार के लिए, हर एक प्रकार के Subscription के लिए ABSIR10 code लगाना है। और मेरी जो क्लासेस हैं वो आप लोग शाम को 7 बजे और रात में 10 बजे जरूर कीजिए, फ्री क्लासेस रहती हैं दोनों। पहला सवाल है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की स्थापना कब की गई? हमने सुबह पूछा था ये सवाल, जल्दी से आंसर कीजिएगा भाई, फास्ट।
अभी दिवाकर गुप्ता जी को नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसको हम लोग शॉर्ट में निया कहते हैं, इसका महानिदेशक बनाया गया था, तो ये चर्चा में रहा भाई, ठीक है, बिल्कुल है, एकदम है निया की क्लास के लिए भी जयंत बाबू। तो निया के महानिदेशक बनाए गए थे दिवाकर गुप्ता। कौन बनाए गए थे भाई? दिवाकर गुप्ता साहब। तो चर्चा में रहा। अब निया की स्थापना होती है 2008 में। 2008 में आईपीएल भी शुरू होता है। 12 अक्टूबर 2005 को राइट टू इंफॉर्मेशन शुरू होता है, आ, भाई ये हो जाता है। और 2009 में नरेगा का नाम मनरेगा होता है। और एक्सिस बैंक यूटीआई से एक्सिस बैंक बनता है 2007 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइस हॉकी ट्रॉफी का संबंध भैया किससे है? वाकर कप, न्यूपोर्ट कप, तो ये भी मैंने किया था डिस्कशन, तो ये स्टैनले कप हो जाएगा आइस हॉकी। आइस हॉकी में छह खिलाड़ी होते हैं। दो क्वेश्चन भाई ये आ गए आपके, ठीक है, याद रहेगा। हाँ, ये यहां से शुरू हुआ। यूरिया में नाइट्रोजन का प्रतिशत कितना है? 40, 46, 50 या 30? यूरिया में नाइट्रोजन का परसेंटेज कितने परसेंट है भाई? हाँ, स्टेनले कप होता है एकदम, आइस हॉकी एकदम सही है, इसका आंसर कीजिए भाई। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देखो भाई, यूरिया के मतलब हो गया यार NH2 CONH2, ये यूरिया हो गया। और कभी खाद की बोरी अगर आप देखते हो तो खाद की बोरी में भी लिखा होता है 46% भैया नाइट्रोजन है यूरिया, ठीक है, याद रहेगा। यूरिया को सर्वप्रथम 1773 में फ्रेंच वैज्ञानिक थे हिलेरी राउले ने खोजा था, और यूरिया बनाने की जो विधि का श्रेय है वो जर्मन वैज्ञानिक वोहलर को जाता है। कार्बनिक रसायन के क्षेत्र में इसे कार्बामाइड के नाम से भी जानते हैं। वे कौन से दो ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं? देखो ग्रह उपग्रह वाला जब भी, हाँ दिनकर गुप्ता, दिवाकर गुप्ता मेरे एक्चुअल में फ्रेंड का नाम था, तो वही मुझे <laughs> जुबान से निकलता है, ठीक है भाई। चलिए देखो भाई, बिल्कुल ये हाँ दिनकर गुप्ता, बहुत ध्यान समझोगे इसको। दो ऐसे ग्रह हैं जिनके कोई उपग्रह नहीं है। ग्रह टोटल कितने हैं? आठ। कितने हैं? आठ टोटल ग्रह हैं, जिनमें सबसे बड़ा बृहस्पति है, सबसे छोटा बुध है, सबसे अधिक उपग्रहों वाला शनि है, लाल ग्रह मंगल है, काला ग्रह शनि है, ठीक है। और जिनके कोई उपग्रह नहीं है वो बुध और शुक्र है। शुक्र को सबसे गर्म ग्रह कहते हैं, भोर का तारा भी शुक्र को कहते हैं, सांझ का तारा भी हम लोग शुक्र को ही कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन जीआईसी की स्थापना किस वर्ष हुई? 1956 में, 1986 में, 1972 में या सन 2000 में?
देखो भाई, एलआईसी पहले बनता है life insurance corporation of India, और ये बनता है एलआईसी 1956 में 1 सितंबर को। उसके बाद में गाड़ी, मकान, इन सबका जो बीमा हम लोग कराते हैं ना, जीआईसी कराते हैं, और वो भाई होता है बीमा, वो करता है 1972 में संस्था बनी थी जनरल इंश्योरेंस कॉर्पोरेशन, ये 72 में बनती है। सन 2000 में तीन राज्य बने, 1 नवंबर को छत्तीसगढ़, 9 नवंबर को उत्तराखंड, 15 नवंबर को झारखंड का निर्माण होता है। विश्व पर्यावास दिवस वर्ल्ड हैबिटेट डे कब मनाते हैं? क्या होगा भाई, वर्ल्ड हैबिटेट डे कब मनाया जाता है, क्या आंसर होगा? बहुत ध्यान से आप लोग समझिएगा। 12 अगस्त को जो मनाते हैं वो वर्ल्ड एलिफेंट डे मनाते हैं, और 12 अगस्त को क्या मनाते हैं? वर्ल्ड यूथ डे, विश्व युवा दिवस भी मनाते हैं। 7 अगस्त को क्या मनाते हैं? 7 अगस्त को हम लोग नेशनल हैंडलूम डे मनाते हैं, और 7 अगस्त को ही हम लोग एक और दिवस मनाते हैं, वो कौन सा होता है 7 अगस्त को अन्य दिवस? वो होता है आप सभी का प्यारे विद्यार्थियों national handloom day and national javelin throw day, राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस भी 7 अगस्त को मनाते हैं। पर्यावास दिवस हम लोग 4 मई अक्टूबर को मनाते हैं। कलिंग युद्ध अशोक ने अपने शासनकाल के कौन से वर्ष लड़ा था? कलिंग का युद्ध, बिल्कुल देखो भाई, कलिंग उड़ीसा में है। 261 ईस्वी पूर्व में अशोक ने युद्ध लड़ा कलिंग का, और ये अपने शासन के 8वें वर्ष लड़ा गया। ठीक है भाई, इस कलिंग युद्ध का उल्लेख, वर्णन अशोक अपने 13वें शिलालेख में करता है, ये याद रखना। अगला सवाल है, खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान भैया किस राज्य में है? फटाफट आंसर कीजिए सारे लोग, शेयर कर दीजिएगा session को, आंसर करते जाइएगा। देखो भाई, खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान की कभी बात करते हो तो खीरगंगा राष्ट्रीय उद्यान आपका जो है वो आपका हो जाता है भाई प्यारे विद्यार्थियों हिमाचल प्रदेश में। हिमाचल प्रदेश की बात करेंगे, कोविड नाइनटीन हंड्रेड परसेंट टीकाकरण, और हिमाचल प्रदेश की बात करते हैं बंदर को वर्मिंग हिंसक जानवर घोषित किया, एलपीजी के 100% कनेक्शन बांट दिए गए हिमाचल प्रदेश में। आलू अनुसंधान संस्थान भी हिमाचल प्रदेश में कुफरी में स्थित। ओटोर हिनोलारिंगोलॉजी, ओटोर हिनोलारिंगोलॉजी ये आपका किससे संबंधित होता है? क्या नाक, गर्दन और गला से, नाक कान और गले से, आंख कान और नाक से, या आंख जीभ और नाक से, किससे संबंधित होता है? अक्सर आपने देखा होगा एक डॉक्टर जब भी होता कहता है कि ईएनटी के पास जाओ भैया, एक doctor ENT, ear nose throat, तो क्या हो गया, नाक कान गला रोग विशेषज्ञ होता है ना भाई, ये होता।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का कार्यकाल कौन से वर्ष से शुरू होकर के किस वर्ष तक रहा? ये सारे विकल्प दिए गए हैं, आंसर कीजिएगा भाई। एपीजे अब्दुल कलाम साहब हमारे देश के राष्ट्रपति भी रहे हैं, एकमात्र वैज्ञानिक राष्ट्रपति, और उनको मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। विंग्स ऑफ फायर उनकी बायोग्राफी का भी नाम है। और एपीजे अब्दुल कलाम सत्तानवे से लेकर के 2002 तक, और उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको भारत रत्न से भी नवाजा गया। अगला सवाल, कौन भारत की पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन है? इनमें से पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन भारत की कौन सी है भाई? Rajdhani express, Deccan queen, fairy queen या इनमें से कोई नहीं? भारत की पहली जो ट्रेन है इलेक्ट्रिक ट्रेन वो कौन सी है? क्या आंसर होगा? देखो भैया बहुत बढ़िया सवाल है। पहली इलेक्ट्रिक ट्रेन की बात करोगे डेक्कन क्वीन, ठीक है भाई। किसी एप्लीकेशन से कॉपी किए गए डेटा को कहां पर संग्रहित किया जाएगा? क्लिपबोर्ड में, ड्राइवर में, टर्मिनल में, प्रॉम्प्ट में। साइंस टेक के पार्ट से, टेक से क्वेश्चन है, आंसर कीजिए भाई सारे लोग। सभी विद्यार्थी फटाफट आंसर करेंगे भाई। देखो बच्चे बड़ा बढ़िया सा सवाल है और इसका आंसर हो जाएगा आपका क्लिपबोर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मार्स गैस की सही संरचना क्या है? मार्स गैस कहो सी एच फोर को, बायोगैस का प्रमुख घटक है ये, गोबर गैस नहीं समझते, उसका प्रमुख घटक है। सीएनजी का भी घटक है भाई मीथेन, याद रखना सीओ मतलब कार्बन मोनोऑक्साइड होती है। मीथेन मार्स गैस ये मुख्य घटक है भाई, ठीक है। सल्फर की उपस्थिति में अगर मीथेन को गर्म करते हैं तो केवल उत्पादों के रूप में कार्बन डाइसल्फाइड और हाइड्रोजन सल्फाइड का उत्पादन होता है। हम जो सामान और सेवा खरीदते हैं उसके लिए हम अतिरिक्त शुल्क का भुगतान करते हैं। इस अतिरिक्त शुल्क को क्या कहा जाता है जिसका हम अतिरिक्त भुगतान करते हैं? आंसर कीजिएगा भाई। कहते हैं सर्विस टैक्स है, कस्टम ड्यूटी है, जीएसटी है, वैट है। अतिरिक्त शुल्क का तो वो क्या कहलाएगा आपका? वैट। अगला सवाल, किसी पिंड के संवेग के परिवर्तन की दर उस पर लगाया गया बल के समानुपाती होती है, न्यूटन का कौन सा गतिविषयक नियम है ये?
न्यूटन का कौन सा गतिविषयक नियम है? फटाफट आंसर कीजिए भाई। देखो ये न्यूटन का गतिविषयक नियम हो जाता है आपका second law of motion, F is equal to M. ठीक है, थर्ड लॉ बड़ा इंपॉर्टेंट है, उसको हम लोग बोलते हैं एक्शन रिएक्शन रूल, यानी कि क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। वे कौन से ऐसे राष्ट्रपति जो कहते हैं ना कि राष्ट्रपति के चुनाव में कौन भाग नहीं ले सकता है, ये आपको बताना है। बोलिए बाबू कुशवाहा, आकांक्षा द्विवेदी, नीतीश कुमार, सारे लोग शेयर करेंगे भाई session को। विद्यार्थी शेयर नहीं कर रहे हैं आज session को, फटाफट शेयर करिए भाई। बिल्कुल भाई, देखो राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभाएं सभी राज्यों की, दो यूटी की विधानसभाएं दिल्ली और पुदुचेरी, इन सभी के इलेक्टेड मेंबर्स, कैसे इलेक्टेड मेंबर्स राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं, not nominated. तो यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य, विधान परिषद के सदस्य भाग नहीं ले सकते। ये विधान परिषद के सदस्य भाई भाग इनमें से नहीं ले सकते हैं। केंद्र शासित प्रदेश विधानसभाओं के सदस्य सभी भाग नहीं ले सकते हैं। लोकसभा राज्यसभा के सभी सदस्य भाग नहीं ले सकते हैं। तो इनमें से कोई नहीं हो, क्योंकि अगर दिया होता लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य या दिया होता है केंद्र शासित प्रदेशों के केवल दिल्ली और पौंडीचेरी के, तब हम लगाते, तो इसलिए भी नहीं होगा। देखो इसमें क्या पूछा है, नहीं ले सकते, तो इनमें से यहां पर लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य दिया हुआ है तो सभी काउंट हो गया ना, इसलिए नहीं होगा। और यहां पर केंद्र शासित प्रदेश विधानसभाओं के सभी केंद्र शासित हो गई, गलत हो गया ना, क्योंकि दिल्ली और पौंडीचेरी होना चाहिए। रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना कब की गई? रेमन मैग्सेसे, जिसको एशिया का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं, छह क्षेत्रों में यह भी दिया जाता है इसीलिए। और रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की स्थापना सत्तावन में हुई, अट्ठावन में पहला दिया गया। किसको दिया गया? विनोबा भावे जी को। ठीक है भाई। उन्नीस सौ तिरसठ में भारत रत्न से नवाजे गए थे डॉक्टर जाकिर हुसैन साहब। कालेश्वरम परियोजना कौन सी नदी पर है? कालेश्वरम परियोजना क्या वो गंगा है, कृष्णा है, माही है या गोदावरी है? कालेश्वरम परियोजना किस नदी पर है? फटाफट आंसर कीजिए भाई, तेजी से आंसर करते रहिए सभी लोग। देखो भाई, कालेश्वरम परियोजना आपकी स्थित है गोदावरी। गोदावरी नदी को दक्षिण गंगा कहते हैं, गोदावरी नदी को वृद्ध गंगा कहते हैं। गोदावरी पर पोचमपाद परियोजना है। नासिक शहर गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। त्र्यंबक पहाड़ियों से गोदावरी नदी निकलती है। माही नदी ये आपकी कर्क रेखा को दो बार काटने वाली नदी है।
नर्मदा और ताप्ती की दरार घाटियों के बीच विस्तृत है शिवालिक, विंध्याचल, अरावली, तो आंसर क्या हो जाएगा भैया? ये सतपुड़ा। ठीक है, अरावली सबसे ओल्डेस्ट है, तो दिल्ली हिल से लेकर के गुजरात के पालनपुर तक जिसका विस्तार पाया जाता है। पधार नृत्य जो है वो किस राज्य से रिलेटेड है? क्या आंसर होगा भाई? पधार नृत्य। देखो भाई, पधार नृत्य की जब भी बात करोगे तो पधार नृत्य आपका गुजरात, गरबा नृत्य गुजरात, रसीला नृत्य गुजरात, ये सब गुजरात के। कौन सा सही नहीं है? बहुत बढ़िया सवाल है। देखो स्टेटमेंट है, पहला स्टेटमेंट है सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर सौ टका सही, शिव समुद्रम जलप्रपात कावेरी नदी पर सौ टका सही, टिहरी बांध भागीरथी नदी पर सबसे ऊंचा बांध सौ टका सही, इंदिरा सागर बांध कृष्णा नदी पर बिल्कुल गलत, इंदिरा सागर बांध नर्मदा नदी पर, कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर बांध स्थित है। ठीक है, तो ये वाला भाई गलत हो गया, यानी कि आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर फोर। आचार्य देवव्रत भाई किस राज्य के राज्यपाल? हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर, गुजरात। तो कभी देवव्रत के बारे में बात की जाएगी तो हम लोग गुजरात कह सकते हैं। अगला सवाल, विश्व पशु चिकित्सा दिवस कब मनाया जाता है? अठारह जुलाई, आठ मार्च, चार जनवरी या चौबीस अप्रैल? विश्व पशु चिकित्सा दिवस। दक्षिण की गंगा पूछा जाए तो कावेरी कहना, दक्षिण गंगा पूछा जाए तो गोदावरी कहना। ठीक है भाई, इसका आंसर हो जाएगा आपका चौबीस अप्रैल। ठीक है, आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस, अट्ठारह जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय नेल्सन मंडेला दिवस। लेंगपुई हवाई अड्डा भाई कहाँ है? तो लेंगपुई हवाई अड्डा आपका कहां पर हो जाता है? मिजोरम। ठीक है, आइजोल इसकी कैपिटल है। गोवा का एयरपोर्ट डाबोलिम है। भारतीय सिविल सेवा शुरू करने का अधिकार किसे है? इंडियन सिविल सर्विस। देखो भाई, इंडियन सिविल सर्विस की जब भी बात करते हैं, आर्टिकल नंबर 312 का उल्लेख है, जिसमें राज्यसभा को अधिकार है ऑल इंडिया सर्विस को शुरू करने का। वाइस प्रेसिडेंट का आर्टिकल 63 है, संसद का आर्टिकल 79 है, राष्ट्रपति का आर्टिकल 52 है। राज्य के महाधिवक्ता अपना इस्तीफा किसको देंगे? महाधिवक्ता मतलब राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी, अटॉर्नी जनरल मतलब केंद्र का सर्वोच्च विधि अधिकारी। तो अटॉर्नी जनरल के समानांतर कह सकते हैं राज्य में एडवोकेट जनरल होता है। आर्टिकल 165 में इसका उल्लेख किया गया है और यह इस्तीफा राज्य के राज्यपाल को देगा। भारत का सर्वोच्च न्यायालय का गठन कब हुआ? उनचास में, पचास में या उन्नीस सौ पचपन में या उन्नीस सौ सत्तावन में?
देखो भाई, सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ है पचास में। सुप्रीम कोर्ट कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल नंबर वन टू फोर। उन्नीस सौ उनचास में एक जनवरी को, उन्नीस सौ उनचास में एक जनवरी की अगर बात की जाएगी तो हम लोग जानते हैं आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ था। पचपन में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। सत्तावन में गोविंद वल्लभ पंत को भारत रत्न प्रदान किया गया था। अगला सवाल है, नॉर्मन अर्नेस्ट बेरलॉग जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं किस देश से हैं? नॉर्मन बेरलॉग जो हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं किस देश से हैं? अगर कभी भी पूछा जाएगा तो हो जाएगा अमेरिका से। और हरित क्रांति कब हुई? उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में हरित क्रांति हुई। न्यूजीलैंड की राजधानी की बात करते हैं तो वेलिंगटन न्यूजीलैंड की राजधानी है। मैक्सिको की राजधानी की बात करते हैं तो मैक्सिको सिटी इस मैक्सिको की राजधानी हो जाती है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा है, सारे लोग जानते हैं। पाके पागा एक हॉर्नबिल फेस्टिवल है, हॉर्नबिल वहां पर पक्षी भी है, उसको हम लोग कहते हैं अरुणाचल प्रदेश के एक राज्य उत्सव के रूप में मनाते हैं। अरुणाचल प्रदेश का पुराना नाम कई बार मैंने बताया है NEFA, N E F A, North East Frontier Agency के नाम से जाना जाता था। दीक्षा डागर ये किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? पोलो, क्रिकेट, हॉकी, गोल्फ। क्या आंसर होगा भैया? देखो भैया, दीक्षा डागर की जब भी बात करते हो तो दीक्षा डागर आपकी गोल्फ से रिलेटेड खिलाड़ी है। हॉकी से रिलेटेड अजलन शाह कप है, बेटन कप है, रंगास्वामी कप है, आगा खां कप है। क्रिकेट से Deodhar trophy, Sheesh Mahal trophy, Ranji trophy, Sharjah cup सब क्रिकेट से। गरीबी उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल कब मनाते हैं? क्या ग्यारह जुलाई को? बिल्कुल नहीं, विश्व जनसंख्या दिवस इसको मनाते हैं बच्चे हम लोग ग्यारह अक्टूबर। ये निम्नलिखित में से कौन सी पहली धातु मनुष्य द्वारा उपयोग की गई थी? पहली धातु, देखो पहली धातु जो उपयोग की गई थी वो की गई थी आपकी कॉपर। कॉपर में टिन मिलाया गया तो कांसा बना, तभी तो कांस्युगीन सभ्यता है इंडस वैली सिविलाइजेशन, तो कॉपर। इसका मैकेलाइट और बोरनाइट दो और जरूर याद रखिएगा। कौन सी ग्रंथि पाचन एंजाइम को जारी नहीं करती? लीवर या स्लेवरी ग्लैंड या इंटेस्टाइनल ग्लैंड या पेंक्रियाज। बहुत बढ़िया सवाल है। पाचक एंजाइम को नहीं जारी करती।
देखो ये जारी करती है, ये भी जारी करती है, ये भी जारी करती है, कभी लीवर नहीं जारी करता, ठीक है। भारत के लोकपाल में कितने गैर न्यायिक सदस्य हैं? लोकपाल आठ सदस्यीय है, जिसमें चार न्यायिक सदस्य, चार गैर न्यायिक सदस्य। पहले अध्यक्ष पिनाकी चंद्र घोष, और कितने गैर न्यायिक? तो चार न्यायिक, चार गैर न्यायिक मैंने बता दिया, तो आंसर हो जाएगा चार। इंटरनेशनल नो डाइट डे कब मनाते हैं? पांच मई, छह मई, पंद्रह मई, तीन मई। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस, और छह मई को हम लोग इंटरनेशनल नो डाइट डे मनाते हैं, छह मई को। उन्नीस नवंबर को किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? उन्नीस नवंबर की बात करेंगे तो विश्व शौचालय दिवस के रूप में उन्नीस नवंबर को मनाते हैं। कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? तो ना रत्नागिरी है, ना जयपुर है, ना सुंदरगढ़ है, वो है बैलाडीला, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। देखिए सिंधु घाटी सभ्यता के ईंटों का अनुपात क्या था? ऐसे समझो, four ratio two ratio one, चार सेंटीमीटर लंबाई, दो सेंटीमीटर चौड़ाई, एक सेंटीमीटर मोटाई, तो four ratio two ratio one, this is the ratio of bricks used in Indus valley civilization. ठीक है भाई। किसे राज्यसभा में प्रतिनिधित्व नहीं है? राज्यसभा की सीट किस राज्य की नहीं है? केरला, चंडीगढ़, वेस्ट बंगाल या असम? देखो इसमें है, इसमें है, इसमें है, लेकिन चंडीगढ़ में राज्यसभा की कोई सीट नहीं, तो ये आंसर हो गया चंडीगढ़। किस राज्य में टिन अयस्क के प्रमुख भंडार हैं? असम, जम्मू कश्मीर, छत्तीसगढ़ या वेस्ट बंगाल? फर्स्ट चैप्टर में ट्वेल्थ के पढ़ा था। देखो आप में से जो भी विद्यार्थी Subscription लेने के इच्छुक हैं, कमेंट सेक्शन में यस जरूर लिख दीजिएगा। ये मेरा रेफरल कोड है यार, कैपिटल लेटर में ए बी सर वन जीरो, ठीक है, ए बी सर दस यानी कि ए बी सर टेन कोड लगाना है। और चाहे यूपीएससी का Subscription है, चाहे आरपीएससी का है, आरएएस का है, रीट का है, एसएससी का है, बैंक का है, किसी भी प्रकार का Subscription है, आप ये कोड लगाइए, इससे डिस्काउंट मिलेगा। जो भी Subscription लेने के इच्छुक हैं अपने कोर्स का नाम जरूर लिख दीजिए, यस लिख के, और कोड जरूर लिख लीजिए भाई, कोड जरूर लिख लीजिए, कैपिटल लेटर में लगाना है आप लोगों को, ठीक है भैया, बिल्कुल बिल्कुल बच्चे, ठीक है। टिकेश बाबू, प्रीतम, आर्यन, नितेश, इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़, ठीक है भाई, इसका आंसर क्या हो गया? छत्तीसगढ़ हो गया।
अगला सवाल है, मानव शरीर का तापक्रम जाड़ों में घटेगा, गर्मियों में बढ़ेगा, ना घटेगा ना बढ़ेगा, या जाड़ों में बढ़ जाता है? बिल्कुल भाई, बाबू कुशवाहा ए बी सर्टेन कोड लगाना है कैपिटल लेटर में। इसका आंसर प्यारे विद्यार्थियों, ना जाड़े में घटता है और ना गर्मियों में बढ़ता है। कौन सा सागरीय राष्ट्रीय उद्यान है? भीतरकनिका उड़ीसा में है, सुंदरबन वेस्ट बंगाल हो गया, गहीरमत उड़ीसा में हो गया, और मन्नार की खाड़ी सागरीय है, तो हम लोग मन्नार की खाड़ी को कह सकते हैं। मानव गुर्दे में जब पथरी होती है उसकी वजह क्या होती है? Calcium acetate, calcium oxalate, sodium acetate या सोडियम बेंजोइट। सोडियम बेंजोइट तो भाई बिल्कुल नहीं हो सकता है, ये प्रिजर्व करने के लिए फूड वगैरह को किया जाता है। Calcium oxalate is the right answer. ठीक है। International girl child day morning के session में मैंने पूछा था दोनों, national girl child day celebrated on twenty fourth January and international girl child day celebrated on eleventh of October. First December celebrated as international या कह सकते हो world AIDS day and twenty fourth January national girl child day, first में इंटरनेशनल लेबर डे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीस सौ इक्यानवे के विघटन से रिलेटेड कौन सा है? यूएसए, घाना, कजाकिस्तान या रसिया? हम लोग जानते हैं रसिया जब आया उन्नीस सौ इक्यानवे में अस्तित्व में आया, इससे पहले इसको यूएसएसआर के नाम से जाना जाता था। ये विघटन हुआ इक्यानवे में, तब रसिया आया। कजाकिस्तान का कैपिटल नूर सुल्तान है और घाना की कैपिटल अकरा है। Sunda trench is situated at, कहां पर है वह सुंडा ट्रेंच? देखो जितनी ट्रेंच है याद कर लो। सबसे गहरी है मेरियाना, ये पैसिफिक ओशियन में है। सुंडा की बात करते हैं तो ये हिंद महासागर में, हिंद महासागर में ही 90 डिग्री ईस्ट रीज भी है। प्रशांत महासागर में मेरियाना ट्रेंच है, प्रशांत महासागर में ही टोगा ट्रेंच है। सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर है। बरमुडा ट्रायंगल अटलांटिक ओशियन में स्थित है, याद रखें। खड़ा नाच dance is related to which state? खड़ा नाच जो नृत्य है वो किस राज्य से रिलेट करता है? खड़ा नाच नृत्य, खड़ा नाच नृत्य की जब भी हम बात करते हैं तो ये आपका मध्य प्रदेश। कैपिटल क्या है भाई इसकी? भोपाल कैपिटल है। लद्दाख के दो जिले हैं, कारगिल और लेह। असम की जो कैपिटल है वो भैया दिसपुर है। और हिमाचल प्रदेश की कैपिटल की बात करते हैं तो ये शिमला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, दारा शिकोह के द्वारा फारसी अनुवाद किसका किया गया? बेसिकली दारा शिकोह बड़ा पढ़ा लिखा था, शाहजहां का सबसे बड़ा बेटा। शाहजहां चाहता था दारा बने, लेकिन शाहजहां जीते जी अपनी प्रॉपर्टी को कभी अपने पुत्रों में बांट नहीं पाया। युद्ध हुआ उत्तराधिकार का, बहादुरपुर, धर्मत, सामूगढ़, खजुआ और देवराई, ये पांच युद्ध होते हैं। बी डी एस के डी के नाम से इनको हम लोग याद करते हैं। लेकिन दारा शिकोह ने बहुत सारी किताबें लिखी, मजमुल बहरीन, सकीनतुल औलिया, सफीनतुल औलिया, सिर्र अकबर के नाम से बावन उपनिषदों का अनुवाद किया, सिर्र अकबर के नाम से, याद रखें। अथर्ववेद का फारसी में अनुवाद अकबर के समय में हुआ, हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने किया था। महाभारत का रजमनामा के नाम से अनुवाद किया गया था फारसी में। महाराष्ट्र की उपराजधानी होने का दर्जा किसको है? देखो महाराष्ट्र की जो सब कैपिटल बनी है वो बनी है भाई आपकी कौन सी? नागपुर। नागपुर को ऑरेंज सिटी भी बोलते हैं। पुणे मुला और मूठा नदियों के किनारे है भाई। और पुणे में यरवदा जेल है जहां गांधी अंबेडकर के बीच में 1932 में पूना समझौता हुआ। नासिक ये प्याज उत्पादन के लिए जाना जाता है, याद रखना। आधुनिक योग के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? तिरुमलाई कृष्णमाचार्य, रामदेव या पतंजलि या इनमें से कोई नहीं। तो बाबा रामदेव तो योग क्रांति के जनक हैं, लेकिन आधुनिक योग के जनक हम लोग तिरुमलाई कृष्णमाचार्य को जानते हैं। अगर पूछा जाए योग दर्शन तो महर्षि पतंजलि का है, याद रखना है। रामकृष्ण यादव बाबा रामदेव का पूरा नाम है, यह भी याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द गोल्फ से रिलेटेड जो है वाकर कप है या न्यूपोर्ट कप, ईरानी ट्रॉफी? ईरानी को उड़ा दो, बिल्कुल नहीं होगा, गोल्फ से रिलेटेड वाकर हो जाए। वर्ल्ड हियरिंग डे ये कब मनाते हैं? थर्ड मार्च, थर्ड मई, सेकेंड दिसंबर या फिफ्टींथ में? देखो भाई वर्ल्ड हियरिंग डे विश्व श्रवण दिवस हम लोग मनाते हैं तीन मार्च को। तीन मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, पंद्रह मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस। Where was the Herath festival celebrated recently? Herath उत्सव अभी हाल ही में मनाया गया था, कहां? देखो भैया हेरात उत्सव जो मनाया गया था वो मनाया गया था इनमें से कोई नहीं, आंध्र में नहीं, महाराष्ट्र में नहीं, केरल में नहीं, तो कहां? जल्दी से बताओगे कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में बताइएगा कहां हुआ था। सेरडुक पेन ये किस राज्य का एक जनजातीय समूह है? एमपी, यूपी, केरला या अरुणाचल प्रदेश? बहुत बढ़िया, हेरात जम्मू एंड कश्मीर, बहुत शानदार, बहुत शानदार। और सेरडुक पेन एक ये कह सकते हैं कि एथनिक ग्रुप है अरुणाचल प्रदेश का। किस देश के द्वारा हाइड्रोजन से चलने वाली पहली ट्रेन शुरू हुई? चाइना, जापान, अमेरिका या रसिया?
देखो भाई, पहली ट्रेन जो शुरू हुई है हाइड्रोजन से चलने वाली, वो शुरू हुई है जापान में। और कल हम लोग जानते हैं जापान के प्रधानमंत्री शिंजो अबे साहब को गोली मारी गई थी वहां पर। जापान बल्कि सबसे कम क्राइम वाला माना जाता है, यहाँ इस तरीके क्राइम बहुत कम होते हैं। और भारतीय संबंधों, भारत और जापान के संबंध जो थे वो अच्छे कहीं ना कहीं शिंजो अबे के समय में थे। उन्होंने इस्तीफा दिया था प्रधानमंत्री के पद से अपनी बीमारी को लिए। पल्लव वंश का संबंध किससे है? राजेंद्र फर्स्ट से बिल्कुल नहीं, चोल है, राजराज चोल है, कृष्ण ये भैया राष्ट्रकूट वंश का, सिंह विष्णु ये पल्लव वंश के संस्थापक है। सीवीवी में वीवी का मतलब क्या होता है? देखो भाई, कार्ड है, पीछे चिप के बैक पे तीन डिजिट का एक कोड लिखा हुआ है, this is CVV number, card verification value. तो वीवी का मतलब क्या है? वेरिफिकेशन वैल्यू। सीवीवी नंबर तीन डिजिट का होता है। कहा जाता है किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए। World milk day observed on which date? World milk day बोलो भाई, बोलिए जल्दी। सेलिब्रेटेड ऑफ फर्स्ट जून, ठीक है भाई, ये हो गया वर्ल्ड मिल्क डे। अक्टूबर नहीं जून हो जाएगा, अक्टूबर से हटा के कहां लगेगा? जून में। अक्टूबर में तो इंटरनेशनल कॉफी डे है और इंटरनेशनल ओल्ड एज डे, ये अक्टूबर में एक को है। सिक्किम की स्थापना किस वर्ष हुई? सिक्किम गैंगटोक जिसकी कैपिटल है। 26 नवंबर को नेशनल मिल्क डे, बिल्कुल सही। देखो सिक्किम की स्थापना होती है 1975 में। 36वें संविधान संशोधन से सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था, याद रखना। प्रजा समाजवादी पार्टी की स्थापना कब हुई भाई, किसके द्वारा की गई? जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया, आचार्य नरेंद्र देव, या आंसर होगा आपका अबुल कलाम साहब, आजाद साहब। इसका सही आंसर है आचार्य नरेंद्र देव साहब।
इनको लोकनायक कहते हैं जयप्रकाश नारायण साहब। पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा, पूर्व मीमांसा के जैमिनी हैं, तो जैमिनी हम लोग सर्च करो कहाँ है, ये है, ये है, तीन में है, यानी कि ये ये भी चौथे में भी है, तो फंस गया है मामला। एक अगर याद है तो चारों में है, तो कैसे लगाओगे। अब उत्तर मीमांसा को याद होना जरूरी है। पूर्व मीमांसा के जैमिनी है, उत्तर मीमांसा के बादरायण है, वैशेषिक कणाद है और गौतम न्याय के हैं। पुलिस स्मरण दिवस कब मनाते हैं? पुलिस रिमेम्बरेंस डे 24 अक्टूबर को बिल्कुल नहीं, ये मनाते हैं भाई हम लोग 21 अक्टूबर को। 8 अक्टूबर को वायुसेना दिवस, 1 अक्टूबर को अभी मैंने बताया था अंतर्राष्ट्रीय कॉफी दिवस और अंतर्राष्ट्रीय वृद्धजन दिवस। When is world migratory bird day, यानी कि विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, यह कब मनाते हैं? बोलिए भाई अथर्व सिंह। देखो भाई, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस 14 मई को, 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस मनाते हैं। भारत का पहला सैनिटरी फ्री नैपकिन गांव किस राज्य में है या किस राज्य में मनाया गया भाई? पहला ये बनाया गया, मनाया जगह बनाया गया, तो ये आपका हो जाएगा केरला। ठीक है भाई, ये केरल में बनाया गया है। जो सीएजी साहब हमारे होते हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, इनका उल्लेख संविधान के आर्टिकल नंबर 148 से 151 के बीच में किया गया है। ठीक है भाई, तो ये जो होते हैं ये आपके केंद्र सरकार के जो सरकारी विभाग हैं उनका ऑडिट कर सकते हैं, राज्य सरकार के जो सरकारी विभाग हैं उनका ऑडिट कर सकते हैं, लेकिन केंद्र सरकार के विभागों की रिपोर्ट राष्ट्रपति के पास और राज्य सरकार के अधीन जो विभाग है उनकी रिपोर्ट राज्यपाल के पास में ये सबमिट करेंगे। बाल गंगाधर तिलक के बारे में कौन सा सही नहीं है? बहुत बढ़िया सवाल। इन्होंने भाई लिखा हुआ है गीता रहस्य, बिल्कुल लिखा हुआ है, ठीक है, और गणपत महोत्सव की शुरुआत की, बिल्कुल की, सौ टका सही, सौ टका सही। अंग्रेजी में केसरी की शुरुआत की, गलत। मराठी में केसरी की, और मराठा जो था इनका पत्र उसकी शुरुआत अंग्रेजी में, मराठा अंग्रेजी में, केसरी मराठी में, उल्टा है भाई। किस पेड़ के तने से मंड निकाल करके साबूदाने का निर्माण किया जाता है? पपीते का कोई मतलब नहीं, बरगद का कोई मतलब नहीं, साइकस का पौधा होता है, इससे मंड निकाल करके साबूदाने का निर्माण करते हैं। भारत में जो जायद फसलें हैं, जो हम लोग देखते हैं तरबूज, खरबूज, खीरा, ककड़ी, ये सब जायद की फसलें हैं। इसका जो मौसम रहा है मार्च से जून तक का, अब समाप्त हो गया। अभी भी तरबूज दिख जाएंगे लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा जो मई जून में आता है, अप्रैल में आता है। ठीक है, ये सारी के सारी तीन रबी खरीफ जायद का मौसम होता है। रबी की फसलें अक्टूबर दिसंबर हो जाती हैं, ये सारे इनके नाम हैं, गेहूं, जौ, मटर, चना। खरीफ वाला भी आप लोग देख सकते हैं।
फिर उसके बाद में इसके एग्जाम्पल हैं खरीफ के, ज्वार, बाजरा, धान, मक्का। जायद में आप देख सकते हैं ये मार्च से जून तक का होता है। इनमें फसलें देखेंगे, तरबूज, खरबूज, ककड़ी, सब्जियां, चारा फसलें सब होती हैं। ठीक है भाई, तो ये हमारे क्वेश्चंस आज के समाप्त हो गए। सभी लोग भाई मुझे टेलीग्राम ग्रुप पर फॉलो करेंगे, जुड़ेंगे मेरे साथ, G S oblique G K by Alok sir, सभी लोग जुड़िएगा। और जो Subscription लेने के इच्छुक हैं अनअकैडमी पर कोड लगाइए भैया ABSIR10, फटाफट ABSIR10 कोड लगाइएगा। थोड़ा आज हम लोगों ने तेज मोड में किया है ना, फास्ट मोड में किया, कोई बात नहीं, एक दिन फास्ट मोड में भी होना चाहिए भाई, ठीक है, ताकि आप लोग रिवीजन करें। ये session अच्छा लगा हो तो एक बार शेयर कीजिएगा, session को लाइक कीजिएगा और चैनल को Subscribe जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.